दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ये सब्सक्राइब कर दे एंड ये घंटी वाला जो बटन है वो जरूर दबा दें ताकि ऐसी ही वीडियो आपको जो है मिलती रहे। दोस्तों, हमारे यहाँ पे जो है कैरियर, शिक्षा और जॉब से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस हैं, तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी वाला बटन।
हूँ। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ntt course के बारे में। सो सबसे पहले हम जान लेते हैं एनटीटी क्या होता है। एनटीटी को nursery teacher training बोलते हैं। ये कोर्स वो स्टूडेंट करते हैं जो Pre primary Teacher यानी कि जो नर्सरी क्लास तक के टीचर बनना चाहते हैं वो इस कोर्स को करते हैं। दोस्तों, nursery teacher जो तीन से पाँच वर्ष के बच्चों को पढ़ाते हैं उनको हम नर्सरी टीचर्स बोलते हैं। मैं आपको बता दूं जो ntt course है वो प्राइवेट कॉलेज या प्राइवेट जो इंस्टीट्यूट है उनके द्वारा अब कराया जाता है। एंड इसके लिए जो eligibility है, जो मैं अगर योग्यता की बात करूं तो इसके लिए जो योग्यता है वो आप, आप बारहवीं पास होने चाहिए, टेन प्लस टू कम से कम आप जो है पचास परसेंट अंकों के साथ जो है आप बारहवीं पास होने चाहिए। अगर आप अनुसूचित जाति या जनजाति यानी कि एस सी और एस टी से है तो जो है पाँच यहाँ पे जो है आप पाँच प्रतिशत जो है यहाँ पे आपको जो है कम आपको जो है यहाँ पे आपके टेन प्लस टू में होने चाहिए, पैंतालीस परसेंट कम से कम आपके होने चाहिए। अगर मैं इस कोर्स की अवधि की बात करूँ तो अवधि की अगर बात करें तो इस कोर्स की जो अवधि है वो एक से लेकर दो वर्ष जो है इसकी कोर्स की अवधि है। ये डिपेंड करता है कि आप कहाँ से कर रहे हैं, किस इंस्टीट्यूट या किस कॉलेज से कर रहे हैं और आप किस स्टेट से कर रहे हैं। ये अलग-अलग, अ, जो कॉलेज हैं अलग-अलग जो है एक वर्ष का भी है एंड दो वर्ष का भी है। तो अब हम बात करते हैं कि इस कोर्स में आप एडमिशन कैसे ले सकते हैं। अगर मैं एडमिशन की बात करूं तो इस कोर्स में जो एडमिशन के जो है दो आधार हैं। एक तो आप जो है जो बारहवीं में आपके जो अंक हैं उनकी जो है मेरिट के आधार पे आपको जो है एडमिशन मिल जाएगा। और दूसरा क्या है, कुछ जो कॉलेज है या कुछ राज्यों में जो, अ, इंस्टीट्यूट है वो आपका प्रवेश परीक्षा कराते हैं, तो आपकी जो है प्रवेश परीक्षा के आधार पे आपको जो है एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन मैक्सिमम मैं आप बताऊँ कि मेरिट के आधार पर जो है आपको एडमिशन मिल जाता है। अब हम अगला जो है फीस बात कर लेते हैं। फीस की जो है इसमें जो है पाँच हज़ार से लेकर आपको जो है कम तीस हज़ार रुपये जो है आपकी फ़ीस इसमें लग सकती है। ये डिपेंड करता है आप किस कॉलेज और कहाँ से आप कर रहे हैं। अब मैं जो है इसका कोर्स syllabus की बात करता हूँ। दोस्तों, अगर मैं कोर्स syllabus की बात करूँ तो इसमें जो है आपको जो पढ़ाया जाता है इस कोर्स में वो आपको आ, पूर्व प्राथमिक शिक्षा का इतिहास और दर्शन, जिसको हम अगर इंग्लिश में बात करें history and philosophy of pre primary education and nursery बाल मनोविज्ञान यानी कि चाइल्ड साइकोलॉजी, नर्सरी शिक्षा के तरीके और सामग्री, नर्सरी स्कूल संगठन, सामुदायिक बाल स्वास्थ्य और पोषण यानी कि nursery school organisation, community and child health and nutrition, and आपको कुछ प्रैक्टिकल एंड आपको आर्ट एंड क्राफ्ट से संबंधित भी आपको जो है कुछ प्रोजेक्ट और आपका वाइवा इसमें इंक्लूडेड होता है। तो ये आपको जो है इसमें पढ़ाया जाएगा। अब हम बात करते हैं कि इसमें जो है आपको, अ, जो सैलरी है वो आपको, अ, कितनी मिलेगी। सैलरी की अगर हम बात करें तो इस कोर्स को करने के बाद अगर आप जैसे प्राइवेट में अगर आप पढ़ाएंगे तो वो स्कूल या कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करता है। लगभग ये मान के चलिए पाँच हज़ार से लेकर आपकी जो है वो स्टार्टिंग हो जाती है। एंड अगर आप जो है जैसे दिल्ली वगैरह में एन डी एम सी जो स्कूल है, एन डी एम सी, तो इनमें जो है आपको काफ़ी अच्छी सैलरी मिल जाती है। लगभग ये मान के चलिए कि जो है थर्टी थाउजेंड प्लस आपको जो है सैलरी मिल जाएगी। सो, अब जो है हम बात करते हैं कि जॉब, इस कोर्स को करने के बाद आपको जो है जॉब कहाँ पे मिलेगी और जॉब प्रोफाइल आपकी क्या होगी। तो आपको जो जॉब है वो आपको नर्सरी टीचर की मिलेगी एंड nursery teacher, एंड आप जो है अपना होम ट्यूटर भी जो है आप बन सकते हैं, होम ट्यूटर। एंड तीसरा क्या है, आप अपना जो प्री प्राइमरी जो स्कूल है यानी कि जो नर्सरी स्कूल है, प्री प्राइमरी स्कूल जो है आप अपना खुद का खोल सकते हो। आप है जो असिस्टेंट प्री प्राइमरी टीचर्स है, असिस्टेंट प्री प्राइमरी टीचर्स आप जो है इसमें इस कोर्स को करके जो है आप बन जाएंगे। सो, इस कोर्स को करने के बाद जो है काफ़ी सारे रास्ते आपके पास खुल जाते हैं। और आ, मैं आपको बता दूं कि आ, अगर हम बेस्ट इंस्टीट्यूट की बात करें कि कहां से आप इस कोर्स को कर सकते हो, तो कोई भी नेशनल लेवल का अगर इंस्टीट्यूट आप प्रीफर करेंगे तो आप जो है काफ़ी अच्छा रहेगा, आप वहाँ से कर सकते हैं। इस कोर्स को अगर आप करना चाहते हैं तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको ज़रूरत होंगे तो मैं आपको बता देता हूँ। इस कोर्स के एडमिशन के लिए आपको टेंथ एंड ट्वेल्थ जो आपके जो सर्टिफिकेट है उनकी आपको फोटोकॉपी चाहिए होगी, टेंथ ट्वेल्थ की जो मार्कशीट है उसकी फोटोकॉपी चाहिए, आपके पाँच पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपके होने चाहिए पास में, आधार कार्ड की फोटोकॉपी उसको आपने सेल्फ अटेस्ट किया हो, एंड आपका जो एडमिशन फॉर्म है वो आपने कंप्लीटली यानी कि पूरी तरीके से भर के जो है आपके पास ये होने चाहिए। अब मैं बात करता हूँ कि इस कोर्स को करने के फ़ायदे क्या है। दोस्तों सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है इस कोर्स को करने का कि ये कोर्स जो है नॉर्मली जो फीमेल जो है उनके लिए ये जो कोर्स है नॉर्मली होता है, क्योंकि वो बच्चों से काफ़ी करीब होती है, काफ़ी कुछ जानती हैं, तो फीमेल जो स्टूडेंट है इस कोर्स को प्रीफर करते हैं। मैं यहाँ पे जानकारी दे, दे दूँ, अगर उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो ntt course जो है वो आ, केवल फीमेल्स के लिए जो है वहाँ पे एडमिशन किया जाता है, जो आ, उत्तर प्रदेश की जो ntt course कराते हैं डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज एंड जो इंस्टीट्यूट है उनमें। एंड अगर हम बात करें, इसका फ़ायदा ये होता है कि जो फीमेल है वो उनको चार से पाँच घंटे जो है दिन के देने होते हैं और वो सेल्फ इंडिपेंडेंट बन सकती है। दूसरी बात इसका यह है कि आपको जो है किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट स्कूल में आप जो है टीचर लग सकते हैं। तीसरा क्या है, आप प्ले स्कूल आप अपना खोलना चाहते हैं तो वो भी आप खोल सकते हैं। एंड चौथा बड़ा फ़ायदा है कि इस कोर्स में आपकी ज़्यादा फीस नहीं लगती है, केवल ये मान के चलिए कि पाँच हज़ार से लेकर आपका जो है तीस हज़ार में ये कोर्स आपका मैक्सिमम आपका जो है हो जाता है। आ, दोस्तों ये तो था ntt course के बारे में। आ, वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताएं। अगर किसी भी प्रकार का आपको डाउट हो तो जो है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझसे पूछें। एंड मैं यहाँ पे जो है आपको आ, अगली जो वीडियो है मैं आपको जो है उत्तर प्रदेश का जो एनटीटी एडमिशन है, सीटी नर्सरी एंड एनटीटी जो है वो उसके बारे में जो है मैं डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ, कैसे आप एडमिशन ले सकते हैं, संपूर्ण जानकारी दूंगा। तो आप जो है मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और जो है घंटी वाला बटन जरूर दबा दें। Thank you.